आज मैं बनाने जा रहे हूं सूजी और आलू का बहुत ही टेश्टी नास्ता इससे बनाना बहुत आसान है और स्वात में तो बहुत ही मज़ेदार है तो आप इस वीडियो को एंड तक जरूर देखें और अगर आज की वीडियो आपको पसंद आए तो वीडियो को लाइक ज दाल देंगे, नॉर्मल वाली दही यूज करें, बहुत ज़्यादा खटी या मीठी दही यूज नहीं करें, फिर हम इसमें आदा कप पानी डाल देंगे, तो एक कप सूजी आदा कप दही, आदा कप पानी डाला है, मैंने इन सब को अच्छे से मिला दें, और इन सब को मिलान सरसों अब हम इसमें डाल देंगे एक मीडियम साइज का प्याज दो से तीन हरी मिच दस से बारा करी पत्ता डाल दें मिला दें इसे और इसे हम दो से तीन मिनिट के लिए मीडियम फ्लेम पर फ्राई होने देंगे तो तीन मिनिट बाद हम देखेंगे प्याज हमारा फ्राई हो चुका है तो अब हम इसमें एक छोटी चमच अद्रक लैसुन का पेश्ट डाल देंगे मिला दें इसे और इसे प्याज के साथ थोड़ा सा भून लेंगे तो यहाँ पे अद्रक लैसुन के फेश्ट को फ्राई कर लिया है अब इसमें हम मसाले डालेंगे तो मसाले में हमें इसमें कुछ भी नहीं डालना है बस एक चौथाई चमच हल्दी पाउडर डाल दें और एक चौथाई चमच गरम मसाला पाउडर डालेंगे मिला दें दोनों को अच्छे से अब हम इसमें आलू डालेंगे तो यहां पे तीन आलू को उबाल के छिलका निकाल के इसी तोड़ की रखा है मैंने तो यहां पे यह उबली हुए आलू डाल दें मिला दें अच्छे से आलू को आप अच्छे से क्रस कर लें यहां पे आप देख सकते हैं मैं आलू को मैस्क कर रही हूँ जैसे हम आलू क पराठा या मसाला डोसा के लिए आलू का मसाला बनाते हैं बैसे ही हम इस मसाले को बना लेंगे स्वाद अनुसा नमक डाल दें और इसे मिक्स कर लें तो ये हमारा आलू मसाला रेडी है तो हम यहाँ पे गैस को बंद कर देंगे और इसके बाद इसे अच्छे से ठंडा हो जाने देंगे तो जब तक ये ठंडा हो रहा है तब तक हम सूजी के बैटर को रेडी कर लेते हैं तो आदा गंटा यहाँ पे हो चुका है इसे एक बार अच्छे से मिला लें अब इसमें हम पानी डालेंगे यहाँ पे आप देख सकते हैं बैटर बहुत ज़्यादा गाड़ा है तो थोड़ा थोड़ा करके इसमें पानी डालें बैटर की जो कंसिस्टेंसी है इसकी उपर एक चमच पानी डाल देंगे और इसे मिक्स कर लें तोड़ा डालने के बाद इसे बहुत ज़्यादा देर तक नहीं फेंटें और बहुत ज़्यादा देर तक इसे ऐसे नहीं रखें तो ले चलते हैं इसे हम गैस की तरफ तवे पर हम थोड़ा सा ओई लगा देंगे और इसके बाद इसमें हम बैटर डालेंगे तो यहाँ पर एक सर्विंग इस्पून बैटर है उसे ऐसे सेंटर में डाल दें इसके बाद इसे हम हलके आथों से स्प्रेड करें गैस का फ्लेम हम लो रखेंगे और इसके बाद हमने जो आलू मसाला बनाके रखा है उसे राउंड करके उसकी टिक्की बना लें तो हटेलियों उपर इसे ऐसे चप्टा कर लें और इसके बाद इसे हम पिर जो सूजी का बेटर है इसके उपर हम रख देंगे अब हम इसे ढग देंगे और लो फ्लेम पर 3-4 मिट के लिए पकाएंगे 4 मिट यहाँ पर हो चुके हैं अब हम इसे पलट कर दूसरे साइट से पकाएंगे तो पलटते वक्त अभी को हलका सा टेड़ा कर लें और पलट दें तो किनारों पर हम थोड़ा सा ओयल लगा देंगे और बापस इसे ढग कर 3-4 मिट और पकाएंगे लो फ्लेम पर 4 मिट यहाँ पर हो चुके हैं और बापस इसे मैं पलट देती हूँ सूजी को हमने पहले दही में अच्छे से बिंगो दिया था उसके बाद सोड़ा डालके इसका यह बैटर बनाया है तो यह बैटर जो है वो तबे पर जाते ही तुरंट पक जाता है तो इसमें कच्छा रहने की कोई गुणजाइस बिलकुल नहीं है तो यह हमारा एक पैंकेक जो है वो रेड़ी है सेम प्रोसेस से बाके के पैंकेक को बना लेंगे तो तबे पर थोड़ा सा ओईल लगा दें और बैटर को सेंटर में डालें और इसे हलका सा स्प्रेड कर दें गैस का फ्लेम आपको लो रखना है इस बात का आपको ध्यान रखना है अब इसके उपर हम आलो के मसाले की टिकी रखेंगे हलका सा प्रेस कर दें और इसके उपर ये बैटर वापस डालें और आलो को कवर कर दें और इसे हम ढखका लो फ्लेम पर 3-4 मिट के लिए पकाएंगे 4 मिट यहाँ पर हो चुके हैं तो अब हम इसे पलट देंगे तो किनारों पर हलका सा ओयल लगा देंगे और इसे ढखक कर लो फ्लेम पर 3-4 मिट के लिए पका लें तो यह हमारा दूसरा पैन के क्रेड़ी हो चुका है इसे हम निकाल लेंगे तो अब हम चलते हैं इसे सर्व करने के प्रोसेस में इसे आप काट के सर्व करें इससे यह दिखने में बहुत अच्छा लगता है तो सर्व करने के लिए इसे आप तीकी हरी चटनी और टोमेटो केचप के साथ सर्व करें ये नास्ता आपकी फैमली को बहुत ही पसंद आएगा बहुत ही डिफ्रेंट रेस्पी है तो उमीद है आज की आलू सूजी के नास्ते की रेस्पी आपको पसंद आई होगी अगर आपको आज की रेस्पी पसंद आयो तो अपने फ्रेंड्स फैमली के साथ जरू सियर करें थैंक्स फॉर वाचिंग